बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, Assalam-u-Alaikum. आज की इस Video में हम बात करेंगे assistant director IB के Descriptive के पेपर के बारे में कि Descriptive के पेपर में कौन से पेपर्स इंक्लूडेड होते हैं और उनका पैटर्न क्या होता है। So let's begin to discuss the syllabus of descriptive paper. Descriptive test 100 marks का होता है, सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश इंक्लूडेड होती है और पेपर सब्जेक्टिव पेपर होता है। अब देखते हैं कि इस सब्जेक्टिव पेपर के कंटेंट्स क्या होते हैं, यानी क्या-क्या चीज़ें इस पेपर में इंक्लूडेड होती हैं। सबसे पहले आ जाता है एसे। एसे होता है 25 मार्क्स का। टोटल 4 टॉपिक्स दिए जाते हैं जिसमें से एक टॉपिक आपने अटेम्प्ट करना होता है और क्वेश्चन के ऊपर लिखा होता है कि आपने कितने वर्ड्स का एसे लिखना है, लेकिन जो नॉर्मल उसकी लिमिट है वो 500 टू 600 वर्ड्स की होती है। अब ये जो 500 से 600 वर्ड्स का एसे है, इसमें मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि अपना एसे लिखते हुए आप आउटलाइन लाजमी दें, यानी आपका एक पेज जो है वो आउटलाइन कवर कर ले। पहले पेज पे आउटलाइन अटेम्प्ट करने का फ़ायदा ये होगा कि आपके वो जो 7-8 पेजेस थे उसमें से एक पेज तो आपका आउटलाइन ने ले लिया। अब बाकी एसे को जो है वो आपने 6-7 पेजेस पर लेकर जाना है। इन 6-7 पेजेस पर एसे तब जाएगा जब आपके पास एसे से रिलेटेड मटेरियल 8 से 9 पॉइंट्स की फॉर्म में मौजूद होगा। अब आ जाते हैं इस बात पर कि एसे में लिखना क्या है। एसे में आपका पहला पैराग्राफ इंट्रोडक्शन का पैराग्राफ होगा। सेकंड आ जाएगी मेन बॉडी। मेन बॉडी में आप अपना आर्ग्यूमेंट देंगे, उसको जस्टिफाई करेंगे, उसके बाद आप अपना कंक्लूजन देंगे। फॉर एग्जाम्पल आपको ऐसे आता है क्लाइमेट चेंज पे, तो क्लाइमेट चेंज पे आपका पहला पैराग्राफ इंट्रोडक्शन का होगा। मेन बॉडी में आप 3 चीज़ें बता देंगे कि कॉजेज़ क्या हैं, उसके इफ़ेक्ट्स क्या हैं और उसके सॉल्यूशंस क्या हैं। उसके बाद आप अपना कंक्लूजन दे देंगे। इस तरह से आपका एसे जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। ध्यान रहे कि ये जो 25 मार्क्स का एसे है ये Descriptive पेपर में बहुत मैटर करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन होता है कंप्रीहेंशन का, जिसके 20 मार्क्स होते हैं। इसमें आपको एक पैसेज दिया जाता है जिससे रिलेटेड आपसे 4 से 5 सवाल पूछे जाते हैं। अब इन 4 से 5 सवालों का जवाब जो है वो उस पैसेज में मौजूद होता है। Only one question is there जिसमें आपकी ओपिनियन मांगी जाती है। तो आपने जिस क्वेश्चन में आपकी ओपिनियन मांगी हो सिर्फ उसी क्वेश्चन में अपनी ओपिनियन देनी है, बाकी किसी क्वेश्चन में आपने ओपिनियन देने की कोशिश नहीं करनी कि ये चीज़ ऐसे हो सकती थी या इसको ऐसे होना चाहिए था। तमाम क्वेश्चंस के आंसर उस पैसेज में मौजूद होते हैं, आपने जस्ट वहाँ से उसका आंसर उठाना है, लेकिन डिटो कॉपी आंसर नहीं उठाना, उसको थोड़ा सा रीफ्रेज करके पेश करना है। ये क्वेश्चन बाकी क्वेश्चंस के कंपैरिजन में कंपैरेटिवली ईजी होता है, थोड़ी बहुत प्रैक्टिस से ये क्वेश्चन ईजिली अटेम्प्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है जी प्रेसी का क्वेश्चन। 25 मार्क्स की प्रेसी आती है जिसमें 5 नंबर का टाइटल होता है और 20 नंबर आपकी प्रेसी के होते हैं। बेसिकली इस क्वेश्चन में आपको एक पैसेज दिया जाता है जिसको आपने उसके 1/3 में कन्वर्ट करना होता है, यानी आपने पैसेज के टोटल वर्ड्स काउंट करने हैं, उनको 3 पे डिवाइड करना है। जो आपके पास आंसर आएगा उतने वर्ड्स का आपने पैराग्राफ लिखना है।
अब जनाब कुछ स्टूडेंट्स करते हैं काम चोरी कि इतने ज़्यादा वर्ड्स हम किस तरह से काउंट करें, या फिर कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो ऐसे या कंप्रीहेंशन को इतना टाइम दे देते हैं कि प्रेसी के लिए उनके पास इतना ज़्यादा टाइम नहीं बचता कि वो एक एक वर्ड काउंट करें। तो आपने टोटल लाइंस देखनी है और आपने फर्स्ट टू लाइंस के वर्ड काउंट कर लेने हैं। फ़र्ज़ करें कि पहली लाइन में बाईस वर्ड्स थे, दूसरी में बीस थे। अब आप इनका जनरल एक निकालें, फ़र्ज़ करें कि इक्कीस वर्ड हैं एवरेज, तो अब आपने इक्कीस को मल्टीप्लाई करना है to the total number of lines. फ़र्ज़ करें कि वो सात थी, twenty one multiply by seven is equal to one forty seven. अब इस वन फोर्टी सेवन को आप थ्री पे डिवाइड कर दें तो आपके पास आंसर आता है फोर्टी नाइन, यानी कि जो आपकी प्रेसी के वर्ड्स हैं वो फोर्टी नाइन वर्ड्स होने चाहिए। आपकी टोटल प्रेसी फोर्टी नाइन वर्ड्स की होनी चाहिए। अब अगर आपकी प्रेसी एक्सीड करती है फोर्टी नाइन नंबर से तो वो कम अज़ कम पाँच और ज़्यादा से ज़्यादा दस वर्ड्स तक एक्सीड करे, इससे ज़्यादा नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है डायरेक्ट इनडायरेक्ट का क्वेश्चन या फिर एक्टिव पैसिव वॉइस का क्वेश्चन। होता यह है कि दस नंबर का ये क्वेश्चन आता है, मोस्टली डायरेक्ट इनडायरेक्ट आए हैं, लेकिन कभी कभार एक्टिव पैसिव भी आ जाते हैं। स्टेटमेंट होती है change the direct narration into the indirect narration या change the active voice into passive voice और वाइस वर्सा। इस क्वेश्चन को करने के लिए आपको इनके बेसिक या जनरल रूल्स पता होने चाहिए कि क्या-क्या चीज़ें देखनी पड़ती हैं और क्या-क्या चीज़ें चेंज होती हैं। मार्केट में बहुत सी अच्छी बुक्स अवेलेबल हैं जिनमें exploring the world of English है, बी ए की इंग्लिश है, इसके अलावा आप मैट्रिक और इंटर की इंग्लिश से भी अ, ये क्वेश्चन कर सकते हैं। इसके बाद जो टेन मार्क्स का क्वेश्चन है उसमें आपको वर्ड्स दिए होते हैं और क्वेश्चन होता है give the meaning of these words and make sentences. एक वर्ड का पहले आप मीनिंग बताएंगे, फिर सेंटेंस बनाएंगे, इस तरह से जाके आपको टू मार्क्स मिलेंगे। और ये टोटल पांच वर्ड्स होते हैं जिनके टेन मार्क्स होते हैं। लास्ट क्वेश्चन है जी ग्रामर रिलेटेड क्वेश्चन। टेन मार्क्स का क्वेश्चन है। कभी-कभी टेन ब्लैंक्स दे दी जाती हैं और कभी-कभी दो-दो नंबर की एक-एक जो है वो ब्लैंक होती है। इस क्वेश्चन का कोई, अ, क्लीन एंड क्लियर पैटर्न नहीं है कि ये क्वेश्चन जो है वो किस तरह का आएगा। जो ब्लैंक्स आती रही हैं उसमें, अ, कभी-कभी कहा जाता है कि बताएं इस ब्लैंक में फ्यू आएगा, आ फ्यू आएगा, द फ्यू आएगा। कभी-कभी आपसे कंपैरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री पूछी जाती है। कभी-कभी आपको कहा जाता है कि put pronoun, put adverb, put adjective. तो जब आपको पता होगा कि pronoun, adverb, adjective, superlative degree, comparative degree है क्या, तब ही तो उस ब्लैंक में आप उसको लिख सकते हैं। आज की इस वीडियो में हमने देखा कि जो इंग्लिश का हंड्रेड मार्क्स का descriptive test है उसका पैटर्न क्या है और उसकी मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन क्या है। पहला क्वेश्चन था एसे का twenty five marks, comprehension twenty marks, précis twenty five marks, direct indirect ten marks, word sentences ten marks, grammar related question ten marks. For more such videos stay tuned to Courselia. Thank you. Allah Hafiz.